हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट ट्वेल्व वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट ट्वेल्व वीडियो में प्रश्नावली 7.5 में है, जो कि आपकी ऐच्छिक प्रश्नावली है। कह रहा पहला नंबर क्वेश्चन कि ABC एक त्रिभुज है, इसके अभ्यंतर में एक ऐसा बिंदु ज्ञात कीजिए जो त्रिभुज ABC के तीनों शीर्षों से समदूरस्थ है। चलिए देखते हैं, हम लोग एक त्रिभुज ABC ले लेंगे, ठीक है, ABC ले लेंगे यहाँ पर एक त्रिभुज। हमें क्या करना होगा कि इस इसके तीनों भुजाओं का लंब समद्विभाजक खींचना होगा। लंब समद्विभाजक क्या होता है? जो आपके इसके भुजा को दो बराबर भागों में बांटे भी और यहाँ पर लंब भी हो। तो इसको खींचने के लिए पता है क्या करना, आप परकाल पेंसिल ले लेना, बी बिंदु पर परकाल का नोक रखना, ठीक है, और यहाँ पे पेंसिल आगे फैला लेना इसके आधे से ज्यादा, और ऊपर ऐसे काट कट करना, और फिर नीचे भी आपका ऐसे ही कट होगा आगे, इस तरह से नीचे भी आपका कट होगा। फिर उसी तरह से आप सी पर रखना है, प्रकाल को हिलाना नहीं। आप प्रकाल आपके पास होगा, पेंसिल होगा तो आप बना सकते हो। यहाँ पे रखोगे आ, उतना ही जितना इधर रख के इधर काटे थे ऊपर और नीचे, उतना ही इधर रख के ऐसे काट देंगे और इधर काट देंगे और फिर इसको मिला देंगे इन दोनों बिंदुओं को। तो जैसे ये पहले ही मैं खींच दिया था, क्योंकि देखो मेरे पास इस, इस फिगर को बनाने के लिए यहाँ पे प्रकाल वगैरह नहीं यूज कर सकता हूं मैं इस वीडियो में, होगा ही नहीं, मेरे पास कोई ऐसा एप्लीकेशन है नहीं। तो आपको करना क्या होगा कि इसका लंब समद्विभाजक खींचना होगा, ठीक है ना। लंब समद्विभाजक खींचने के लिए हमें मैंने बता दिया है कि परकाल का नोक यहाँ रखेंगे और पेंसिल को आधे से ज्यादा फैला के ऊपर और नीचे काटेंगे, फिर सी पर भी रखे उतना पर ही ऊपर और नीचे काटेंगे, और जहां जहां ये दोनों एक दूसरे को काटेंगे मिला देंगे, ठीक है। फिर उसी तरह से आप ए बी का भी लंब समद्विभाजक खींचना, ठीक है। तो ये भी आप लंब समद्विभाजक खींचोगे तो यहाँ और यहाँ कटेगा इस तरह से, और यहाँ और यहाँ इस तरह से कटेगा, जहाँ कटान बिंदु होगा उसी को मिला देंगे। तो यह मैंने लंब समद्विभाजक कैसे खींचा, तो वही मैंने क्या किया कि ए पर परकाल का नोक, पेंसिल को आगे फैला लिया, इधर काटा ऊपर काटा, फिर बी पर रख के इधर काटा और इधर काटा, और फिर इनको मिला दिया। उसी तरह से हम लोग एसी का भी लंब समद्विभाजक खींचेंगे, ठीक है। आप लंब समद्विभाजक खींचना जानते हो, क्लास एट में भी पढ़े हो और कंस्ट्रक्शन चैप्टर में भी जान पढ़े होंगे, एट में पढ़े हैं ना जी कंस्ट्रक्शन चैप्टर में। तो इसका भी लंब समद्विभाजक खींच देंगे। तो यहाँ पर मैं कुछ नाम देता हूँ, मान लो यहाँ डी देता हूँ, यहाँ पे ई देता हूँ और यहाँ पर एफ देता हूँ, और तीनों का लंब समद्विभाजक जहाँ मिलेगा ना, यहाँ पे मिल रहा है, तो यही आपका क्या हो जाएगा, यही आपका वह बिंदु हो जाएगा जिससे यह तीनों शीर्ष समदूरस्थ है, ठीक है। तो ये जो लंब समद्विभाजक खींचना है इसको डॉटेड खींचना है, क्योंकि हमने ये रचना की है, ठीक है। तो लंब समद्विभाजक खींचना आपको पता है, आता है। हम लोग क्या करेंगे, तीनों भुजाओं के लंब समद्विभाजक को खींच देंगे और जहां पे वो एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगे वही आपका वह बिंदु हो जाएगा जिससे यह तीनों शीर्ष समान दूरी पर होंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कि पहले क्या काम किए कि त्रिभुज ABC की रचना करें, हमने पहले त्रिभुज ABC की रचना की है, फिर उसके बाद क्या किया है कि त्रिभुज की तीनों भुजाओं तीनों भुजाओं का लंब समद्विभाजक खींचा, लंब समद्विभाजक खींचा, लंब समद्विभाजक खींचा। तीनों लंब समद्विभाजक बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं, इसलिए ओ वह अभिष्ट बिंदु है, अभिष्ट बिंदु है जो त्रिभुज ABC के तीनों शीर्षों से समदूरस्थ है, यानी समान दूरी पर है। यानी कहने का मतलब कि ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी है, ठीक है, यह तीनों बराबर है। आप, आप खींच कर देख सकते हो, अगर आप यहाँ से वृत्त खींचोगे ना ओ ए त्रिज्या वाली ऐसे, तो वह क्या होगा, ये ए से भी होकर जाएगा, बी से भी होकर जाएगा, सी से भी हो जाएगा, यानी कि ओ इसका केंद्र हो जाएगा, जिसके कारण ओ ए, ओ बी और ओ सी बराबर हो जाएगा। तो हमें इतना कुछ करना होगा इसमें, ठीक है। तो आप इसको बना लेना, इंस्ट्रूमेंट बॉक्स की जरूरत होगी, और मेरे पास कोई ऐसा एप्लीकेशन नहीं है जो आपको ये बनाकर मैं दिखा देता। Question number.